Hello everyone, welcome to Oliveboard. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं सोनू कुमार, आप सभी का रीजनिंग फैकल्टी, आप सभी का स्वागत करता हूं इस वीडियो में। और उससे पहले भी मैं आप सभी को होली की बहुत सारी शुभकामनाएं दे रहा हूं। आप सभी लोग अच्छे तरीके से होली को सेलिब्रेट कीजिएगा, सेफली सेलिब्रेट कीजिएगा, क्योंकि एग्जाम जो है वो अभी खत्म नहीं हुआ है, एग्जाम चल रहा है। जैसे कि आप सभी को पता है कि SSC CGL tier 2 का एग्जाम जो है अब समाप्त हो चुका है। तो अब आगे आपको करना क्या है, किस तरीके से अपने आप को आगे लेके चलना है, हम उन सभी चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं। और सीजीएल टीयर 2 के बाद का क्या प्रोसेस है उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो सभी बच्चे इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। अब यहाँ पर SSC CGL tier 2 का एग्जाम जो है वो समाप्त हो चुका है। अब आगे का प्रोसेस क्या होने वाला है उसके बारे में हम जानते हैं। अब आप सभी को पता है कि आ, मतलब नॉर्मली जो है वो SSC एग्जाम होने के करीबन एक वीक के अराउंड जो है, एक वीक के गैप के अराउंड आपका आंसर की जो रिस्पॉन्स की होता है वो आपका आउट कर दिया जाता है। तो जिस तरीके से अभी 7 तारीख को पेपर खत्म हो चुका है और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो सीजीएल टीयर 2 का आंसर की अगर हम बात करें तो विद इन अ वीक आपको आंसर की देखने को मिल जाएगा। और आंसर की से आप यहाँ पर जान पाएंगे कि आपने जो अटेम्प्ट किया है उसमें कितने नंबर आपके बन रहे हैं, क्या बन रहे हैं, उसके बारे में आप जान पाएंगे। अब यहाँ पर जब आंसर किया जाएगा तो करीबन एक से डेढ़ महीने के अराउंड, एक से डेढ़ महीने के बाद आपका जो है टीयर 2 का रिजल्ट भी आ जाएगा, करेक्ट। अब यहाँ पर ठीक है, रिजल्ट आ जाएगा, विद इन अ वीक आपका आंसर की भी आ जाएगा। लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जिसके बारे में आप जानिए, है ना। बहुत ही बच्चे कंफ्यूज हैं इस चीज को लेकर, किस तरीके से इवेल्युएशन होगा, क्या होगा, उसके बारे में हम जानते हैं। अब आपको पता है कि मैथ और रीजनिंग एक साथ पेपर आपका हुआ है और इंग्लिश और जीके आपका एक साथ हुआ है, तो इसके कट ऑफ डिसाइड होगा, उस पर इवेल्युएशन किया जाएगा। और जो इस कट ऑफ को क्वालिफाई करेगा, जो बच्चे इस कट ऑफ को क्वालिफाई करेंगे, है ना, उनका ही कंप्यूटर और टाइपिंग टेस्ट को इवेल्युएट किया जाएगा। ध्यान से इस बात को सुनिएगा, जो बच्चे टीयर 2 का जो पेपर हुआ है जिसमें कि आपका मैथ रीजनिंग प्लस एक पेपर आपका मैथ रीजनिंग का और एक दूसरा जो हुआ था आपका वो जीके और इंग्लिश का हुआ था, तो जो इसको क्वालिफाई करेंगे, जो इसके कट ऑफ को क्वालिफाई करेगा, वही स्टूडेंट का इवेल्युएशन होगा टाइपिंग और कंप्यूटर वाले पेपर का, जो क्वालिफाइंग इन नेचर दिया गया है। तो उसको क्वालिफाई करना है और वो तभी इवेल्युएट किया जाएगा जब आपका ये आपकी वो सारे सब्जेक्ट के जो है वो आप अगर पास कर रहे हैं तो उसके बाद ही उसका इवेल्युएशन होगा। और जब उसका इवेल्युएशन हो जाएगा तो वो कंप्लीट, जब आपका उसमें भी आपका क्वालिफाई हो चुका है, है ना, आपका फिर कंप्यूटर और वो टाइपिंग भी क्वालिफाई हो चुका है, तो फिर जाकर फाइनल लिस्ट जो है वो निकाला जाएगा। जब आप इन चीज़ों सारी सब्जेक्ट्स को क्वालिफाई कर लेंगे, पास कर जाएंगे, तभी आपका एक फाइनल लिस्ट निकाला जाएगा। और जो इनको क्वालिफाई करेंगे उसका फाइनल लिस्ट जिसमें निकालेगा उनको फिर देना होगा प्रेफरेंस, है ना, कि आपका प्रेफरेंस क्या है, पोस्ट वाइज क्या है, वो चीजें आपको प्रेफरेंस देनी होगी, ऑनलाइन फिल करना होगा। और उसको फिल करने के बाद, है ना, फिर जाकर SSC के पास वो इंफॉर्मेशन जाएगी और उसके बाद SSC जो है वो फाइनल रिजल्ट को डिक्लेयर करता है।
ठीक है, ध्यान से सुनिएगा सारी चीजों को। तो उसके बाद SSC फाइनल रिजल्ट को डिक्लेयर करेगा। मतलब कि अगर आप देखेंगे तो पूरा प्रोसेस जो यहाँ पर SSC करवाएगा कि सीजीएल का जो 2022 का है वो पूरा प्रोसेस आपका अभी आने वाले समय में कितने दिन तक खत्म होगा, तो अगले करीबन चार, साढ़े चार या पांच महीने तक में आपका पूरा फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। यानी कि जो भी प्रोसेस है वो सारी चीजों को क्लियर कर कर, इवेल्युएशन कर कर, रिजल्ट देकर करीबन चार से पांच महीने में सीजीएल टीयर 2 का जो, मतलब SSC CGL 2022 का जो चल रहा है वो आपका कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पर ये चीजें तो हो गई, ठीक है, सीजीएल टीयर 2 हमारा हो चुका है, लेकिन chsl TIER 1 जो है वो आपका स्टार्ट होने वाला है। तो अब उसके लिए आप लोग किस तरीके से तैयार हैं, है ना, किस लेवल तक आपकी तैयारी हो चुकी है वो भी जानना बहुत जरूरी है और अपने आप को आकलन आंकना बहुत जरूरी है। क्योंकि अब देखिए पेपर आपका हो चुका है, अभी आपने मेंस दिया है, लेकिन फिर से आपका प्री का पेपर आया है, तो यहाँ पर काफी बच्चे ओवर कॉन्फिडेंस में आ जाएंगे कि चलो मेंस हमने दिया है, अभी हमने टीयर 1 तो एकदम ऐसे चुटकी में निकाल लेंगे, और उसमें कई बच्चे फंस जाएंगे यहाँ पर। तो थोड़ा सा आपको ध्यान देना इन चीजों पर कि जो SSC CGL TIER 1 का पेपर हुआ था आपको उसको इवेलुएट कर कर जाना है कि किस तरीके का पेपर आया है और हमारा क्या एक स्ट्रेटजी रहेगा, उसको लेके थोड़ा सा आप लोग जाइएगा, है ना। जो चीजें जो बहुत डिफिकल्ट है, जो कैलकुलेटिव सवाल हैं उसको बाद में करना है, जो इजी है उसको पहले करना है, ताकि हमारा अटेम्प्ट जो है वो मैक्सिमम हो सके और मैक्सिमम नंबर हम ला सकते हैं। क्वालिफाइंग करना है ना, टीयर 1 क्वालिफाइंग नेचर है, लेकिन आपको पास करना है अच्छे नंबर से, ठीक है। तो थोड़ा इस, इसी तरीके से अपने आप को तैयार कीजिए और chsl अच्छे तरीके से दीजिए। हाँ, यहाँ पर एक चीज और कि अभी बहुत सारे बच्चे जो हैं वो सीजीएल टीयर 2 के टाइपिंग टेस्ट में बहुत दिक्कतें फेस किए हैं, है ना, जीए जीके या कंप्यूटर में बहुत दिक्कतें फेस किए हैं। तो यहाँ से सीख ले लीजिए आप लोग, आपके आप लोग के लिए टिप्स यही है कि सीजीएल टीयर 2 के एग्जाम से आप लोग सीख ले लीजिए और सही तरीके से अपनी तैयारी अब शुरू कर दीजिए। टाइपिंग में बहुत लोग टाइपिंग में गलती किए हैं, कई कई जगहों पर, कई सेंटर्स पर ऐसी ऐसी बातें भी हुई है कि वहां के जो इन्विजिलेटर हैं वो बच्चों को बोला कि पैराग्राफ जो तुमने लिखा है उसको फिर से दोबारा टाइप करो, और उन्होंने टाइप कर दिया है। मे बी अगर ये मिस्टेक में काउंट होगा तो हाफ एड्रेस में उनके बहुत सारे नंबर जो है वो चले जाएंगे इसमें, तो ये बहुत दिक्कत वाली बात है। तो इन बातों का ध्यान रखिए, सावधान रहिए कि चीज़ों चीज़ें आपके फेवर में हो ना कि आपके अगेंस्ट में हो। ये अगर आपके अगेंस्ट में जाता है तो आपकी पूरी जिंदगी पर सवाल उठता है और आपकी जिंदगी खराब हो सकती है आगे चलकर। तो थोड़ा सा इंस्ट्रक्शंस को ध्यान से रखकर पढ़िए, समझिए कि क्या करना है हमें वहां पर जाकर, क्या नहीं करना है, किस तरीके से टाइपिंग करनी है। अगर टाइपिंग में दिक्कत आ रही है, अगर वीकनेस है वहां पर, तो उसको स्ट्रॉन्ग करिए, है ना। chsl TIER 2 आने में अभी टाइम है, तब तक अपना टाइपिंग जो है वो आप सही कर लीजिए, क्योंकि टाइपिंग टेस्ट तो आपको वहां भी देना है। सभी लोग अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए। कंप्यूटर जो है वो भी आप सभी लोगों को सीख दे के जा रहा है, है ना, देख के गया है कि कंप्यूटर जो है उसको हल्के में मत लीजिए। काफी बच्चे कंप्यूटर में परेशान हुए हैं, तो कंप्यूटर को भी आपको उसी तरीके से अच्छे तरीके से आपको रिवाइज करना है हर चीज को। तो दैट इज इंपॉर्टेंट कि आगे एग्जामिनेशन में जिसमें कंप्यूटर आएगा, आगे जिस भी एग्जाम में कंप्यूटर आए उसमें आपको दिक्कत नहीं होनी है, ठीक है। तो कंप्यूटर से सीख ले लीजिए आप, उसको, उसको भी पढ़ना ही उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना आप बाकी सब्जेक्ट को पढ़ रहे हैं। तो बस यही बातें आप लोगों से करनी थी।
अच्छे तरीके से प्रिपेयर हो जाओ, है ना। जो एग्जाम शुरू हो रहा है, जो हो चुका है अब उसको पीछे छोड़ दीजिए, जो शुरू हो रहा है उसके बारे में सोचिए और अच्छे तरीके से जाकर सभी लोग पेपर दीजिए। अभी होली है, ठीक है, है ना, एक दिन आप होली मना लीजिए, लेकिन उसके बाद अपने आप को बिल्कुल सीरियस हो जाइए अपने एग्जाम को लेकर, अपने पढ़ाई को लेकर। अब ये मत नहीं कह रहा हूं कि रूम में बंद कर लो अपने आप को और पागल हो जाओ, नहीं। सीरियस होने का मतलब यह है कि आप अपनी तैयारी को लेकर सीरियस हो जाइए। अटेम्प्ट आपका अच्छा होना चाहिए, आपकी नॉलेज अच्छी होनी चाहिए, उसके ऊपर काम करना है, कैलकुलेशन के ऊपर काम करना है, है ना, अपने अटेम्प्ट के ऊपर काम करना है, उसको बढ़ाना है, और अपने एक्यूरेसी के ऊपर काम करना है, उसको भी बढ़ाना है। तो इसीलिए आप सभी लोग अच्छे से पढ़ो, तैयारी करो। बाकी कोई क्वेश्चन हो, कोई क्वेरी हो तो सभी लोग कमेंट में जरूर लिख देना, मैं आपके सवाल का जवाब वहां पर रिवर्ट में दे दूंगा, ठीक है। चलिए, आप सभी लोग को best of luck and happy Holi to all of you. अच्छे तरीके से फेस्टिवल मना लो एक दिन, लेकिन उसके बाद आप सभी लोग अपनी तैयारी में जुड़ जाइए। धन्यवाद।